इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Fexyfin Oral Suspension आमतौर पर बच्चों को हे फीवर, पित्ती यानी कि पित्ती, नेत्रश्लेष्मलाशोथ यानी कि लाल खुजली वाली आंख और सामान्य सर्दी जैसे एलर्जी की स्थिति के कारण होने वाले लक्षणों की एक विस्तृत श्रृंखला का इलाज करने के लिए दिया जाता है। इन लक्षणों में आंखों से पानी बहना, नाक बहना, छींक आना और खुजली आदि शामिल हैं। Fexyfin Oral Suspension अपने बच्चे को डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और तरीके से खाने के साथ या बिना भोजन के दें। ये अकेले या अन्य दवाओं के संयोजन में निर्धारित किया जा सकता है। आपके बच्चे द्वारा Fexyfin Oral Suspension की शुरुआती कुछ खुराक लेने के बाद एलर्जी के लक्षण कम हो सकते हैं। गंभीर एलर्जी की स्थिति में आपके बच्चे को एक या दो सप्ताह तक दवा लेना जारी रखना पड़ सकता है। यदि आपका बच्चा इस दवा को लेने के 30 मिनट के भीतर उल्टी करता है तो बच्चे को शांत होने दें और वही खुराक दोबारा दें। हालांकि अगर अगली खुराक का समय हो गया है तो खुराक को दोबारा न दोहराएं। दवा के सेवन से मतली, उल्टी, चक्कर आना, नींद न आना और सिरदर्द जैसे कुछ मामूली और अस्थायी दुष्प्रभाव हो सकते हैं। ये दुष्प्रभाव आदर्श रूप से अपने आप कम हो जाने चाहिए, लेकिन अगर वे आपके बच्चे को परेशान करते हैं या परेशान करते हैं तो बिना किसी देरी के अपने बच्चे के डॉक्टर से परामर्श करना सबसे अच्छा होगा। अपने बच्चे के डॉक्टर को सूचित करें कि क्या आपका बच्चा किसी चिकित्सा पद्धति पर है या उसे किसी दवा, उत्पाद या भोजन से एलर्जी है। सुनिश्चित करें कि डॉक्टर को पता है कि आपके बच्चे को दिल, लीवर, किडनी की कोई समस्या है या समय से पहले पैदा हुआ है। उपचार में किसी भी जटिलता से बचने के लिए आंत्र रुकावट, कुपोषण, वजन से संबंधित मुद्दों और थायराइड की समस्याओं के बारे में किसी भी इतिहास के बारे में डॉक्टर को बताया जाना चाहिए। संपूर्ण चिकित्सा इतिहास जानने से आपके बच्चे के डॉक्टर को खुराक में बदलाव करने और आपके बच्चे के समग्र उपचार की बेहतर योजना बनाने में मदद मिलेगी। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।